मर्प्रदेश लगू वेतन कर्मचारी संग का विशाल प्रदेशिन भूपाल प्रदेश के 30,000 अंश कालीन कर्मचारियों की प्रमुख मांगे पहली साथ वर्ष पूर्ण कर्ने वाली अंश कालीन कर्मचारियों को पूर्ण कालीन का दर्जा दिया जाए उपादान राश्रे से विक्रत की जाए संगठन के प्रदेश अद्यक्ष महिंद शर्मा ने शाशन से मांगी है मैं आपको बताना चाहूंगा कि आज मद्ध प्रदेश लगू वेतन कर्मचारी शंग के तत्वाधान में प्रदेश के 30,000 अंश कालीन कर्मचारी बिभिन भागों में काम करते हैं जिसमें सरकार मात उनको 5000 रुपे बेतन का भुक्तान कर रही है 2018 में 1000 बढ़ा था उसके पूर्व 4000 मिलते थी बाकी मद्ध प्रदेश सासन द्वारा इनको कोई सुवधाय नहीं दी जारी है जब यह कहने के लिए अंसकालीन है लेकिन आज आप देखिए चात्रा बासों में अस्पतालों में 12-13-13 घंटा यह डूटी करते हैं इसके बाद इतनी कम बेतन में आज की सिच्छा परिवार का भरन पोशन यह सब वो करते होगे यह बड़ा दुखत विशय है मत्प्रदेश लग बेतन कर्मचारी शंग हमेशा ऐसे कर्मचारियों की आबाज बुलंद करता रहा है जो जमीनी काम करते हैं जमीनी रूप से सरकार की यह जनाओं का क्रियान वेन करते हैं हमारी सरकार से माग है कि प्रदेश के इन अंसकाली कर्मचारियों को कम से कम 10,000 रुपे मान दे दे अत्वा साथ वर्ष की सेवा पूर करने पर उनको 10,000 मान दे के साथ साथ दस वर्ष की सेवा पूर करने पर उनको स्थाई कर्मचारियों को तमाम सुविधाय दी गई है आज इनके परिवार का कोई बक्ति इनका साथ की नोकरी बाला दिवंगत हो जाए तो बेचारे बेघरबार हो जाते हैं, तो हमारी सरकार से माग है कि उनको भी उपादान राशी दी जाए, उनको भी इलाज का पैसा दी आ जाए, सरकार तमाम लोगों के लिए योजनाई कर रही हैं, लेकिन इन गरीबों की कोई सुझ नहीं ले रहा है, मैं सरकार को इसे मान क मन्यों जिसे निवेदन करता हूँ, कि प्रदेश का झन्सकालिन करमचालिकन की उतकाल मागों का नियातर करने के लिए गंभिर्ता से विचार करेंब। मेहंद्र सर्मा प्रांता सिर्फी अत्वरदेस बखुरितर करमचालिकन कहता है